आदर्श नगर थाना पुलिस ने दो नाबालिक सहित 5 आरोपियों को गिरफतार किया है जिनके पास से वारदात में इस्तमाल पोकर और लूटे गए 4300 रुपए बरामत कर लिये गए हैं पुलिस को दुर घटना के संबंद में एक शिकायत मिली मामले में घायल जितिंद्र यादो को अस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने उसे मृत्त घोशित कर दिया ऐसे में पुलिस ने मामला दर्ज कर कारवाई शुरू की जाज के दौरान ये पता चला कि मृतक जि व्यक्तियों की पहचान की खूफिया और तक्नीकी निग्रानी के आधार पर कई स्थानों पर चापे मारे गए जिसके बाद दो नाबालिक सहित पांच आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया आरोपियों के पास से वारदात में इस्तमाल हतियार खून से सने हुए कपड़ और लूटे गए 4,300 रुपए बरामत कर लिये गए हैं फिलाल पुलिस ने पकड़े गए आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कारवाई शुरू कर लिया है कर लिया है